आइए बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। पिछली बार मैंने आपको जीनोम उत्परिवर्तन समझाया था और जीनोम उत्परिवर्तन में क्या होता है मैंने ये भी समझाया था। आपको पता है जीनोम उत्परिवर्तन में गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन आ जाता है और मैंने आपको यह भी बताया था कि गुणसूत्रों में परिवर्तन के कारण जो समस्याएं पैदा होती हैं उन समस्याओं को सिंड्रोम कहते हैं। ठीक है, आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन, गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन से उत्पन्न भिन्नता को सिंड्रोम कहते हैं। ठीक है, इन परिवर्तनों को अलग श्रेणियों में बांटा जा सकता है। ये सब मैं आपको पिछली बार बता चुका हूँ। सिंड्रोम जो होते हैं वो असल में गुणसूत्र जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक लैंगिक गुणसूत्र होता है और दूसरा जो है दैहिक गुणसूत्र होते हैं। लैंगिक गुणसूत्र वो होते हैं जो लिंग का निर्धारण करते हैं, जैसे कि पुरुषों में तेईसवां जोड़ा एक्स वाई गुणसूत्र जो होता है वो लैंगिक गुणसूत्र है, बाकी बाईस जोड़े गुणसूत्र जो होते हैं वो दैहिक गुणसूत्र होते हैं। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो कुछ जो है समस्याएं लैंगिक गुणसूत्रों के अनियमितता के कारण होते हैं। ये लैंगिक गुणसूत्र की अनियमितता से, अनियमित संख्या से उत्पन्न होने वाले विकार, और कुछ विकार ऐसे होते हैं जो दैहिक गुणसूत्रों की अनियमित संख्या के कारण उत्पन्न होती हैं। ठीक है, तो लैंगिक गुणसूत्र उन्हें कहते हैं जो लिंग का निर्धारण करते हैं। जैसे पुरुषों में तेईसवां जोड़ा एक्स वाई होता है और बाकी बाईस जोड़े जो होते हैं सब एक्स एक्स होते हैं। तो तेईसवां जोड़ा एक्स वाई जो होता है वो लैंगिक गुणसूत्र है और बाईस जोड़े जो एक्स एक्स होते हैं वो दैहिक गुणसूत्र कहलाते हैं। ठीक है, ये आपको समझना बहुत आवश्यक है। अब सिंड्रोम मैं यहाँ पर फिर से आपको समझा रहा हूँ, दो प्रकार से होते हैं, एक लैंगिक गुणसूत्रों की अनियमित संख्या के कारण, और ये जो लैंगिक गुणसूत्र के अनियमितता से जो सिंड्रोम पैदा होते हैं वो आपके हैं Turner syndrome, Klinefelter syndrome और सुपर फीमेल्स यानी अति मादाएं और अति नर यानी कि सुपर मेल। ऐसे ही दैहिक गुणसूत्रों के अनियमित संख्या से जो समस्याएं पैदा होती हैं, जो सिंड्रोम होते हैं, वो होते हैं आपके डाउन्स सिंड्रोम, एडवर्ड्स सिंड्रोम, पटाऊ का सिंड्रोम और क्रीडूचैट सिंड्रोम। ये चार सिंड्रोम जो हैं दैहिक गुणसूत्र की अनियमित संख्या से होते हैं और ये चार जो हैं वो लैंगिक गुणसूत्रों की अनियमित संख्या के कारण होती हैं। ठीक है, लैंगिक गुणसूत्र तेईसवां जोड़ा, तेईसवें जोड़े में अगर ऊपर नीचे संख्या होती है, बढ़ती या घटते हैं तो ये प्रॉब्लम होती है। बाकी बाईस जोड़े गुणसूत्रों में किसी भी क्रम के गुणसूत्र में हो सकता है वो बाईसवें गुणसूत्र में या इक्कीसवें गुणसूत्र में या फिर अठारहवें गुणसूत्र में जो संख्या में परिवर्तन, किसी भी गुणसूत्र में अगर संख्या में परिवर्तन होता है तो ये सिंड्रोम्स होते हैं।
तो ये खाली एक उदाहरण आपको बनाने के, बताने के लिए समझाया था। तेईसवें गुणसूत्र में उत्परिवर्तन अगर होता है तेईसवें जोड़े में, तो लैंगिक गुणसूत्रों में, लैंगिक गुणसूत्र में अगर कोई परिवर्तन होता है तो फिर सिंड्रोम्स कौन कौन से होते हैं। इसमें <clears throat> सबसे पहले Turner's Syndrome मैं आपको बताऊंगा। ये लैंग, जो लिंग गुणसूत्र होते हैं, लैंगिक गुणसूत्र, उनके अनियमित संख्या के कारण उत्पन्न होता है। तो इसमें होता क्या है, Turner's Syndrome. Turner's Syndrome में क्या होता है, ये जो तेईसवां जोड़ा है, सामान्य पुरुष में तेईसवां जोड़ा जो है वो एक्स, सामान्य पुरुष में एक्स वाई होता है और सामान्य महिला में एक्स एक्स होता है तेईसवां जोड़ा। तो ये एक्स वाई की जगह पे कुछ भी हो सकता है या एक्स एक्स की जो संख्या जो इनमें अंतर आ जाएगा। लेकिन ग्रसित जो होगा उसमें तेईसवां जोड़ा एक ही रहेगा। यहाँ पे दो थे, या एक्स एक्स तेईसवां जोड़ा या फिर केवल एक्स, या फिर पुरुषों में एक्स वाई होगा। तो एक्स वाई में से वाई घट जाएगा या फिर एक्स एक्स में से एक एक्स हट गया, तो ये आपकी मोनोसोमी हो गई। ठीक है, एक गुणसूत्र की कमी हो गई। एक गुणसूत्र की कमी जो होती है उसे हम मोनोसोमी कहते हैं। कौन सा, तेईसवें जोड़े में एक गुणसूत्र ये कम हो गया। तो लिंग गुणसूत्र की एक न्यून सूत्रता यानी मोनोसोमी के कारण टू एन माइनस वन, ये मैं फॉर्मूला आपको पहले बता चुका हूं, यानी कि तेईसवें जोड़े में एक एक्स गुणसूत्र रह जाता है, केवल एक ही एक्स रह जाता है। ठीक है, तो इसको हम मोनोसोमी कहते हैं। अब थोड़ा सा हिसाब गुणसूत्रों का देखिए। कुल गुणसूत्रों की संख्या देखिए, दैहिक गुणसूत्र जो होते हैं वो बाईस जोड़े होते हैं, तो इस स्थिति में Turner's Syndrome में बाईस के बाईस जोड़े गुणसूत्र ठीक होते हैं। लिंग गुणसूत्र तेईसवां जोड़ा एक्स एक्स या फिर एक्स वाई होता है, जिसमें से तेईसवें जोड़े में केवल एक ही गुणसूत्र रह जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ग्रसित में संख्या तेईस थे, तेईस, तेईसवां गुणसूत्र जो है जिसमें दो गुणसूत्र थे उसमें से एक ही रह गया, जोड़े में से एक ही रह गया है, तो एक रहा। तो यहाँ पर कुल गुणसूत्रों की संख्या पैंतालीस होगी, जबकि कितनी होनी चाहिए थी, सामान्य संख्या जो होती है वो छियालीस होती है, तो छियालीस होनी चाहिए, गुणसूत्र की संख्या पैंतालीस रह गई, तो पैंतालीस रह गई तो एक गुणसूत्र इसमें कम हो गया। तो इसी कमी के कारण इसमें जो व्यक्ति में, इस प्रकार के व्यक्ति में जो समस्याएं पैदा होती हैं उसे हम कहते हैं Turner's Syndrome, यानी कि मोनोसोमी के कारण उत्पन्न होने वाली जो लक्षण है वो Turner's Syndrome है। अब मैं आपको अगला दिखाता हूं कि इसमें जो है इसके लक्षण क्या क्या होते हैं। ये एक Turner's Syndrome से ग्रसित बच्चा दिखा रखा है और इसमें जो क्या क्या लक्षण है वो लक्षण अभी मैं आपको लिखे हुए साइड में दिखाता हूँ। Turner's Syndrome से ग्रसित जो व्यक्ति होते हैं या बालक होते हैं, बच्चे होते हैं, ये क्या होते हैं, इनका शरीर जो होता है अल्प विकसित होता है। ये आप बहुत गौर से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
शरीर अल्प विकसित यानी शरीर का विकास सही से नहीं हो पाता है। दूसरा, ये बंधे होते हैं। बंधे का मतलब क्या होता है? बंधे का मतलब होता है ये बच्चे पैदा करने में अक्षम होते हैं, बच्चे पैदा नहीं कर सकते हैं, बंधे होते हैं। कानों की स्थिति सामान्य स्थान से नीचे होती है, ये आपको यहाँ पे दिख रहा है। कान कुछ अलग प्रकार का कान है, मुड़ा हुआ सा, लेकिन इनकी स्थिति जहाँ सामान्य स्थिति है उससे थोड़ा हटके होती है। चौथा इसमें है, इनमें स्तन विकसित होते हैं। स्तन मतलब ब्रेस्ट बने होते हैं, ब्रेस्ट पाए जाते हैं। गर्दन में त्वचा लटकी हुई सी होती है। यहाँ आप देख रहे हैं इसकी गर्दन में यह त्वचा जो है, स्किन जो है, ये इस तरीके की होती है, लटकी हुई सी, खिंचाव सा, ठीक है, एक्स्ट्रा स्किन प्रकार की इसमें दिखाई देती है। छठा है, यह प्रत्येक पांच हजार में से किसी एक में होता है, मतलब पांच हजार बच्चों में से किसी एक में होता है। इसका अनुपात जो होता है पांच हजार अनुपात एक होता है, ठीक है। तो ये इसके लक्षण हैं Turner's Syndrome के। ये लक्षण इस वाला बालक आपके सामने चित्र में आपको दिखाई दे रहा है। तो शरीर अल्पविकसित होता है, बंधे होते हैं यानी बच्चे पैदा नहीं कर सकते हैं, कानों की स्थिति सामान्य स्थान से नीचे होती है, स्तन विकसित होते हैं, स्तन मतलब ब्रेस्ट पाए जाते हैं, दुग्ध ग्रंथियां, गर्दन में त्वचा इनकी लटकी हुई सी होती है, ये आपको दिखाई दे रही है। प्रत्येक पांच हजार में से किसी एक को होता है, तो अनुपात इनका पांच हजार अनुपात एक पाया जाता है, ठीक है। दूसरा जो सिंड्रोम मैं आपको समझा रहा हूं, ये तो आपका Turner's Syndrome पहला था। दूसरा बता दूं आपको Kleinfelter's Syndrome, इसको आप सही से याद कीजिएगा, समझिएगा, इंपॉर्टेंट है। Kleinfelter's Syndrome जो दूसरा सिंड्रोम है, पहला सिंड्रोम आपका Turner's Syndrome था, दूसरा Kleinfelter syndrome. Klinefelter syndrome में गुणसूत्रों की संख्या के यहाँ क्या होता है, यहाँ सामान्य गुणसूत्रों की संख्या एक्स वाई आपको पहले ही बताया मैंने, तेईसवां जोड़ा एक्स वाई होता है, सामान्य गुणसूत्रों की संख्या एक्स वाई होती है। और जो ग्रसित होता है उसमें जो गुणसूत्र होते हैं उसमें एक गुणसूत्र यहाँ भी रह जाता है। लिंग गुणसूत्र की एक अधिसूत्रता पाई जाती है, ठीक है। लिंग गुणसूत्र की एक अधिसूत्रता यानी ट्राइसोमी इसमें पाई जाती है। यहां आप देख रहे हैं तेईसवां जोड़ा जो है एक्स वाई है, तेईसवां जोड़ा एक्स वाई है, और जबकि ग्रसित में संख्या क्या है, तेईसवां जोड़ा एक्स एक्स वाई, दो एक्स हो गए, यहां एक ही एक्स था, सामान्य में एक ही एक्स होता है, जबकि इनमें जो Kleinfelter Syndrome जिनमें होता है उसमें दो एक्स और एक वाई, एक एक्स एक वाई तो होता ही है, एक एक्स और आगे, ये हो गई इसकी ट्राइसोमी।
ठीक है, एक अधिसूत्रता कहते हैं, ये इसकी ट्राइसोमी होगी। अब ट्राइसोमी के कारण ये लिंग गुणसूत्र की एक अधिसूत्रता है, ट्राइसोमी के कारण टू एन प्लस वन यानी कि तेईसवें जोड़े में एक एक्स एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं। तेईसवें जोड़े में जहां पर दो होने चाहिए वहां तीन पाए जाते हैं। अब तीन हो गए तो ये ट्राइसोमी हो गई, ट्राइसोमी। ठीक है, अब यहाँ पे हिसाब इसका गुणसूत्रों का देखिए, दैहिक गुणसूत्र वही बाईस जोड़े ये ठीक होते हैं, चौवालीस होते हैं। लिंग गुणसूत्र तेईसवां जोड़ा जो है यहाँ पर दो होने चाहिए लेकिन यहाँ पर तीन होते हैं। इसमें Kleinfelter's Syndrome में तीन हो जाते हैं। अब कुल गुणसूत्रों की संख्या चौवालीस दैहिक हो गए, तीन आपके लिंग गुणसूत्र हो गए, सैंतालीस हो गए, यानी एक गुणसूत्र इसमें अधिक हो गया, इसको हम ट्राइसोमी कहते हैं। ये क्यों हो रहा है? ये जीन उत्परिवर्तन के कारण, जीनोम उत्परिवर्तन के कारण, सॉरी जीनोम उत्परिवर्तन के कारण गुणसूत्रों की संख्या यहाँ पे सैंतालीस हो गई है, जबकि सामान्य छियालीस होनी चाहिए। तो इसको कहते हैं Kleinfelter's syndrome. Klinefelter syndrome में आप कौन कौन से लक्षण पाए जाते हैं? ये Kleinfelter's Syndrome के लक्षण की एक आपको चित्र दिखाई दे रहा है और इसके लक्षण क्या होते हैं ये मैं आपको बता दूं अभी। नंबर एक, बाह्य लक्षणों में ये पुरुष होते हैं, लंबाई अधिक होती है। अगर बाहर से हम इनको देखें तो देखने में इनका चेहरा और इनका स्टाइल जो होते हैं वो पुरुषों की तरह होता है और लंबाई भी इनकी सामान्य से अधिक होती है, जिस तरीके से आप चित्र में आपको दिखाई दे रहा है। लंबाई अधिक होती है लेकिन और दिखाई देने में पुरुष होते हैं। ये बंधे होते हैं, बंधे का मतलब ये बच्चे पैदा नहीं कर सकते हैं, बंधे होते हैं, बच्चे पैदा करने में सक्षम नहीं होते हैं। नंबर तीन, बाह्य जननांग इनके अल्प विकसित होते हैं। बाह्य जननांग जो बाह्य शारीरिक जो जननांग के अंग होते हैं वो इनमें कम विकसित होते हैं, अच्छे तरीके से विकसित नहीं होते हैं। नंबर चार, स्तन विकसित होते हैं, इनमें स्तन पाए जाते हैं। ठीक है, ऐसे सिंड्रोम, Kleinfelter's Syndrome के व्यक्तियों में स्तन यानी कि ब्रेस्ट पाए जाते हैं। अच्छा, इस स्थिति को जब दिखने में पुरुष होते हैं और उनमें स्तन पाए जाते हैं तो इस स्थिति को कहते हैं गायनेमोको, गायने, गायनेकोमेस्टिया। इस स्थिति को गायनेकोमेस्टिया कहते हैं। अच्छा, शरीर पर इनके बाल कम पाए जाते हैं, शरीर पर बाल कम होते हैं। सामान्य पुरुष में शरीर में बाल पाए जाते हैं लेकिन इनके शरीर में बाल कम पाए जाते हैं और यह स्थिति प्रत्येक दस हजार लोगों में से किसी एक में होता है। ठीक है, इसका अनुपात जो होता है वो दस हजार अनुपात एक होता है। इस प्रकार के व्यक्ति जो सामान्यतया हम बाजारों में देखते हैं अक्सर, किन्नर जो होते हैं वो Kleinfelter's Syndrome के ही संक्र Kleinfelter's Syndrome के ही वो लक्षण उनमें पाए जाते हैं किन्नरों में। ठीक है, तो बाह्य लक्षणों से पुरुष होते हैं, लंबाई अधिक होती है, बंधे होते हैं यानी बच्चे पैदा नहीं कर सकते हैं, बाह्य जननांग अल्पविकसित होते हैं, अल्प विकसित होते हैं, स्तन इनमें पाए जाते हैं। ठीक है, स्तन पाए जाने की अवस्था इसको जो है गायनेकोमेस्टिया कहते हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा, गायनेकोमेस्टिया।
शरीर पर इनके बाल कम होते हैं और प्रत्येक दस हजार में से किसी एक में यह होता है। ठीक है, तो ये Kleinfelter's Syndrome के लक्षण है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ दो ही चीजें समझा रहा हूँ, एक आपका Turner's Syndrome और दूसरा Kleinfelter's Syndrome. और इसके बाद नेक्स्ट में आपको सुपर मेल और सुपर फीमेल यानी अति नर और अति मादाएं मैं आपको अगली वीडियो में समझाऊंगा। याद कीजिएगा। Thank you.